दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि आप किसी भी फ़ोटो के बैकग्राउंड को कैसे इरेज कर सकते हो, यानी कि बैकग्राउंड को कैसे मिटा सकते हो। तो इसके लिए हम एक एप्लीकेशन यूज करने वाले हैं, जिस एप्लीकेशन का नाम है Background eraser. तो सबसे पहले हम चलते हैं गूगल प्ले स्टोर में और देखते हैं कि इस एप्लीकेशन को आप कैसे डाउनलोड कर सकते हो, कैसे इंस्टॉल कर सकते हो। तो गूगल प्ले स्टोर में आने के बाद आपको यहाँ पर जो है सर्च करना है Background eraser. जैसे आप Background eraser लिख के सर्च करते हो तो आपके पास ये वाला जो एप्लीकेशन है ये खुल के आता है। तो यहाँ पे जो है मैं इसे ओपन कर लेता हूँ। अगर आप में इंस्टॉल नहीं है तो आप इसे इंस्टॉल पहले कर लें, फिर ओपन कर लें। ओपन करने के बाद जो है आपके पास कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा जिसमें आपको यहाँ पे जो है लोड ऑफ फ़ोटो जो आप देख रहे हो ऐसा लिखा हुआ आएगा। तो इस पर आपको क्लिक करना होता है। तो फ़ोटो को इंपोर्ट करने के लिए आप यहाँ पे क्लिक करें, फिर यहाँ से जो है ये आपकी गैलरी को एसेस करता है। तो गैलरी से आप उस फ़ोटो को सेलेक्ट कर ले जो फ़ोटो आपको जो बनानी है, एडिट करनी है, जिसका बैकग्राउंड आपको इरेज करना है। तो यहाँ पे जो है सबसे पहले फ़ोटो को आपको क्रॉप करना होता है। तो यहाँ पे आप हो सके जितना पॉसिबल हो सके फ़ोटो को क्रॉप कर लें। क्रॉप करने के बाद आप जो ये डन वाला जो आइकन देख रहे हो, इस डन वाले आइकन पे क्लिक कर दें। इस पे क्लिक करने के बाद आपके पास कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा जिसमें नीचे की साइड आपको बहुत सारे टूल्स देखने को मिल जाएंगे। वहीं पे यहाँ पे आपको रीडू और अनडू का ऑप्शन मिल जाता है साइड में, और बैकग्राउंड कलर चेंज करने का आपको ऑप्शन मिल जाता है लेफ्ट साइड में। वहीं पे मैनुअल साइज, साइज वगैरह जो टूल का साइज है वो चेंज करने के लिए आपको यहाँ पे ऑप्शन मिल जाता है। तो अभी हम सभी टूल्स को समझते हैं बारी-बारी से। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हो सबसे पहले जो है ऑटो सेल्फी है। तो ऑटो सेल्फी यहाँ पे आप देख सकते हो, ये वाला जो आइकन है, इस वाले आइकन पे आप जैसे ही क्लिक करते हो तो आपका जो फ़ोटो है वो खुद ब खुद एडिट हो जाता है, यानी खुद ब खुद उसका बैकग्राउंड जो है इरेज हो जाएगा। तो अभी इस पर हम क्लिक करके देखते हैं। तो आप देख सकते हो यहाँ पे जो है बैकग्राउंड खुद ब खुद ब खुद जो है इरेज हो चुका है। अब हो सकता है कि आपका जो फ़ोटो है उसका जो है कुछ ओरिजिनल हिस्सा भी यहाँ से इरेज हो गया हो, तो उसको रिपेयर करने के लिए आप ये वाला जो आइकन देख रहे हो रिपेयर का, इस वाले आइकन का आप हेल्प ले सकते हो। तो इस पर क्लिक करने के बाद जो है आपको जितना भी रिपेयर करना है वहाँ पे आपको इस वाले ब्रश को मूव कर देना है, इस वाले टूल को मूव कर देना है। तो ये मूव करने के बाद जैसे ही आप किसी और टूल में जाते हो आप देख सकते हो उतना जो है पोर्शन जो है रिपेयर हो चुका है, आप देख सकते हो।
बाकी और भी कोई पोर्शन आपको लगे तो आप उसे भी इरेज कर सकते हो, उसे भी रिपेयर कर सकते हो। यहाँ पे आप देख सकते हो। और जिस पोर्शन को आपने रिपेयर किया है उसका जो एज है उसको बनाने के लिए आप या तो मैजिक का यूज कर सकते हो या फिर मैनुअल का यूज कर सकते हो। तो पहले मैजिक का यूज करके देखते हैं। और दोस्तों मैं आपको एक चीज़ और बता दूं कि यहाँ पे फ़ोटो को जूम इन या जूम आउट करने के लिए आपको दो फिंगर का यूज करना है। स्क्रीन पे दो फिंगर को टच करके आपको जो है फ़ोटो को जूम इन या जूम आउट करना होता है। तो यहाँ पे जो है हम अभी मैजिक का यूज कर रहे हैं। मैजिक का यूज करने के लिए आप देख सकते हो मैजिक पे आपको क्लिक करना है और फिर ये वाला टूल आपके सामने आ जाता है। दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हो मैजिक बटन से भी जो है ये सही से एक्चुअली हो तो रहा है लेकिन उतना बढ़िया से नहीं हो रहा है। तो अभी हम मैनुअल में जाते हैं और मैनुअल में मैनुअल में दोस्तों एक चीज़ और होता है, मैनुअल का जो साइज़ होता है ये आप जितना कम करोगे एज का जो है पैटर्न, एज का जो है स्मूथनेस उतना बेहतर होगा। आप देख सकते हो यहाँ पे जो है अब ये फ़ोटो इतनी जूम हो रखी है कि यहाँ पे जो है आप थोड़ा बहुत अगर आपका लाइन टेढ़ा भी जाता है तो फ़ोटो में कोई ख़ास फ़र्क नहीं पड़ेगा। वो भी हम देखेंगे जब फ़ोटो को हम सेव करेंगे। आप देख सकते हो यहाँ पे जो है आपको एज बराबर कर देना है। फिर आप देख सकते हो यहाँ पे जो है लगभग फ़ोटो जो है, फ़ोटो का बैकग्राउंड जो है एडिट हो चुका है, इरेज हो चुका है। थोड़ा बहुत अगर एज वगैरह आपको लगता है कि बच्चा है तो उसके लिए आप मैजिक यूज कर सकते हो। फ़ोटो को जूम करके आप मैजिक यूज कर लें, उससे जितना भी एज पे रहेगा कलर वगैरह बैकग्राउंड का बचा हुआ वो सब इरेज हो जाता है। अगर कुछ ज़्यादा इरेज हो जाए तो आपको जो है यहाँ पे अंडू कर देना है, आप देख सकते हो। या फिर आपको लगे कि कुछ एक्स्ट्रा रह गया है तो आप मैनुअल से भी कर सकते हो। यहाँ पे मैनुअल का साइज आप कम या ज़्यादा कर सकते हो यहाँ से, तो मैनुअल का यूज करके भी आप इसे कर सकते हो। तो दोस्तों हम देखते हैं कि ये जो बैकग्राउंड इरेज हुआ है ये किस कैसा हुआ है। इसके लिए मैं डन पे क्लिक करता हूँ और आपको दिखाता हूँ। तो दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पे जो है बैकग्राउंड कुछ इस तरह से इरेज हो चुका है। दोस्तों मैं आपको एक और चीज़ बता दूं कि यहाँ पे जो है रिपेयर या फिर जूम वगैरह करने के लिए आप यहाँ पे साइड वाला ये वाला ऑप्शन भी आप सेलेक्ट कर सकते हो। मैं आपको दिखा देता हूँ।
जब जूम पे आप करते हो तो आप कुछ भी करते हो, यहाँ पे जो है कोई भी मान लो अगर आप टूल में रहते हो तो वो टूल वर्क करता है, जूम में रहते हो तो जूम वर्क करता है। वैसे बिना जूम पे किए हुए भी आप जूम कर सकते हो। और यहाँ पे जो है बैकग्राउंड कलर भी आप चेंज कर सकते हो एडिटिंग के समय, इसके लिए आपको यहाँ पे क्लिक करना होता है। देखते हैं कि आप इसे सेव कैसे कर सकते हो। इसे सेव करने के लिए आप देख सकते हो यहाँ पे जो है राइट अपर साइड में जो डन वाला जो आइकन है इस पर आपको क्लिक करना होता है। तो इस पर जैसे ही आप क्लिक करते हो तो आपका फ़ोटो जो है यहाँ पे सेव होने के लिए रेडी हो जाता है। और यहाँ पे आपसे पूछता है स्मूथनेस का लेवल। तो स्मूथनेस का लेवल आप जितना ज़्यादा करेंगे आपका एज जो है उतना ही स्मूथ होगा। तो आप जो है तीन या चार पीसे कर दें और फिर आप यहाँ पे देख सकते हो यहाँ पे फिर सेव का ऑप्शन आ गया है, तो आप इस पर क्लिक कर दें। जैसे ही आप इस पर क्लिक करते हैं तो आपका फ़ोटो जो है आपकी गैलरी में सेव हो जाता है। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर करें, क्योंकि हमारे चैनल पर ऐसे ही वीडियोज आते रहते हैं। धन्यवाद।